अमतुल्ला शाहिदी के नेत्रित्व वाली अफगानिस्तान टीम जीत के बेहत करीब थी। उसने आस्ट्रेलिया को 292 रन का लक्ष दिया और कंगारू टीम के 91 रन पर 7 विकेट गिरा दिये थे। मगर फिर ग्लेन मैक्स्वेल ने पूरे मैच का नक्षा बदल दिया और अफगानिस्तान की टीम जीती हुई बाजी हार गई। अफगानिस्तान के पास शांदार मौका था कि आस्ट्रेलिया को मात देकर सेमी फाइनल में पहुँचने की अपनी उम्मीदों को बेहत मजबूत करे। हाला कि ऐसा संभव नहीं हो सका। कई लोगों का मानना है कि अफगानिस्तान का वर्ल्ड कप 2030 में सफर यही समाप्त हो गया है। लेकिन ऐसा बिलकुल नहीं है। अफगानिस्तान के पास अब भी सेमी फाइनल में पहुँचने का मौका है। चलिए आपको बताते हैं कि अफगानिस्तान की टीम कैसे अंतिम चार में अपनी जगह पक्की कर सकती है। अफगानिस्तान को अपना अगला मुकाबला अहमदाबाद में दक्षन अफरीका के खिलाफ खेलना है। अफगानिस्तान को इस मुकाबले को बड़े अंतर से जीतना होगा। इसके अलावा अफगानिस्तान को सेमी फाइनल में पहुचने के लिए पाकिस्तान और न्यूजीलेंड पर भी निर्भर रहना होगा